अब आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिंप्लेक्स मेथर्ड लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम का ग्राफिकल मेथर्ड अल्रेडी कवर हो चुका है सिंप्लेक्स मेथर्ड का गई जो मैक्सिमाइजिशन प्रॉब्लम है वो हमने अल्रेडी कम्प्रीट कर लेंगा लेकिन अब मैंने देखा काफ़व सारे स्टुड keine प्रॉब्लम करवा लिजे सिंप्लेक्स मेथर्ड की एक बार फिर से डिटेल्ड विडियो बना जीजे तो ज में discuss करने के लिए तो सबसे पहले कुछ basic rule समझ लेते हैं और देखते हैं कि simplex method जब आप perform करेंगे जब आप apply करना चाहते हैं simplex method को तो आपको किन किन चीजों का धियान रखना है question start करने से पहले फिर एक question भी करके रिखाएंगे आपको minimization का maximization का question already solve हो चुका है उसकी link जो है description box में देती जाएगी यहां कहीं आई बटन पर भी आपको मिल जाएगा अब आई यह शुरू करते हैं समझना लेकिन सबसे पहले क्या कहना चाहरें कि जो आपका question है उसकी एक standard form होती है और उस standard form में आपका question होना चाहिए कैसे होना चाहिए यह देखते हैं किन-किन बात होगा आपको ध्यान रखना है question को solve करते टाइम तो question जब आपको मिला तो सबसे पहले आप देखेंगे check whether the objective function of the LPP is maximized or minimized if it is to be minimized then we convert it into a problem of maximization by this क्या मतलब इस बात का यह कह रहे हैं कि आपको पता है कि जो भी structure है LPP का हम कैसे decide करते हैं कि कोई particular question जो है वो LPP का है या नहीं है तो उसमें एक होता है objective function कुछ होते हैं inequalities या constraints और एक होती है आप पर पास non negativity condition यही तीन चीज़े हमने देखी थी जब हम graphical method की बात करते थे तो यह तीन चीज़े हैं यह कह रहे हैं कि सबसे पहले objective function को देखिए कि वो maximization के लिए है या minimization का question है तो जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि साब maximization का question है तो कोई परिशानी नहीं है लेकिन अगर question minimization का होता यानि के question कुछ इस सरह से होता minimize z equals to 3x1 minus 5x2 plus 2x3 यह कहना चाह रहे हैं कि अगर question मेरे पास यह होता तो क्या करते तो साब पहले इसको convert करते maximization में कैसे करते देखिए समझी ज़रा आप लिखते maximize z dash z dash और ही z dash क्या है इसका मतलब है कि जो आपका function का minimize वाला इसको minus से multiply कर देए minus 1 से अगर इस पूरे को आप multiply कर दें तो कुछ इस तरह नदर आएगा आपको यह minus का 3x1 plus का 5x2 और minus का 2x3 यह हो गया आपका minimize बहुत आसान है कुछ भी परिशानी नहीं है ठीक है ना जो आपका minimization वाला जो function है उसको आप क्या करेंगे minus 1 से multiply कर दीजे और आप यह maximize में convert हो जाएगा आगे समझना है भई क्या करना है एक्सप्रेस दा प्रोब्लम इन स्टेंडर्ड फॉर्म बाई इंट्रोड्यूसिंग स्लैक और सर्प्लस वैरियेबिल तू कनवर्ट का inequality constraints into equation क्या मतलब है भई आप जब question करना स्टार्ट करेंगे तो यह जो आपकी constraints है इन में या तो slack या surplus variables को इंट्रोड्यूस करना है कैसा करना है देखिए एक बास समझेए question अगर less than वाला है तो आप क्या करेंगे slack variables का use करेंगे और अगर question आप देख रहे more than type का है तो आपको क्या करना है आपको use करना है surplus variables का less than वाले question में slack variable more than वाले question में surplus variable introduce किस्तरां से करने है देखिए जब मैं इसको लिख वह जैसे मैं अगर इसको लिखना चाहरा हूं तो यह इस तरह बंद आएगा देखिए 24x1 plus 4x2 plus 2x3 यह हो गया अब इसमें slack variable लगाना है तो प्लस कर देंगे s1 और यह equation में convert हो गया बन गया मेरा 240 और equation आ गई है पूरी ठीक है ना s1 क्या है slack variable लगाया है इस time में ने आगे चलते हैं बई अब आप जब आगे चलेंगे तो इसको लिया आपने अब यह जो value है आप देखेंगे यहाँ पर यह more than वाला है इसमें किस तरह साइगा तो more than वाले मताया है surplus variables को introduce करना है तो 10x1 प्लस 40x2 प्लस x3 और surplus variables जो है वो minus करना है आपको तो minus s2 equals to 420 यह equation पर convert हो गया last वाला देखेंगे दुबारा यह less than वाला है तो less than वाले के लिए slack variable को लेके आना है फिर आप चलेंगे तो आप लिखेंगे इसमें x1 प्लस 4x2 प्लस 3x3 प्लस s3 equals to minus का 60 तो इस तरह से आपने क्या किया यह अगर more than वाला है portion जैसे यह more than है तो surplus variable और उसको आप deduct करेंगे और अगर less than वाला है तो आप लाएंगे slack variable और उसको क्या करेंगे उसको आप add कर देंगे तो इन चीजों को यहां पर लिख लेते हैं ताकि हम इसको याद कर पाएं कि अगर portion इस तरह से मिलेगा less than वाला तो आप add करेंगे slack variables को चीक है ना और अगर question more than वाला मिला हमें तो हम deduct करेंगे surplus variables को यह बात समझ में आ गई कब add करना है कब deduct करना है अब आगे चलते हैं और समझते ही check whether all the bi's, bi's का मतब होता है right hand side जो है यानि कि यह वाली values ठीक है ना इन वाली values के लिए बता रहे है are positive or not if any bi is negative then multiply the constraints by minus 1 अब जैसे आप इसको रेखेंगे तो यहाँ पर right hand side जो है positive है positive है इसमें negative है तो कह रहे है कि इस पूरे को आप क्या करिए minus 1 से multiply कर दीजे और इसको minus 1 से multiply कर देंगे तो यह आपको कुछ इस तरह से नजर आएका देखें minus x1 minus 4 x2 minus 3 x3 और यहाँ पर हो जाएगा 60 अब यह धियान रखेंगे कि जब हमने इसको minus से multiply किया तो अब क्या होगा इसका sign जो है change हो जाएगा तो यह आपको कुछ इस तरह से नजर आएगा तो यह आप इसको क्या करेंगे convert कर देंगे ठीक है ना अब देखिए यह सारा का तो हमने कर लिया last में जब हम slack variables को या surplus variables को यहाँ बर लेकर आ रहे हैं तो वही चीज अपने objective function में भी represent करेंगे with zero cost तो इसी के साथ आगया आप इसमें add करेंगे 0s1, 0s2 और 0s3 ठीक है ना तो जो भी slack या surplus variables है वो आपके objective function में भी add हो जाएंगे और अब यह quotient जो है आप का proper एक standard form में convert हो चुका है और अब आप इसको solve कर सकते हैं तो हम आई यह start करते हैं समझना एक portion minimization वाला तो यह तो कुछ general rule थे कि जब आप start करेंगे तो किन किन बात होगा आपको जहान रखना है अब एक portion लेते हैं और solve करते हैं by using simplex method तो आई यह अब एक portion देख लेते है portion है हमारे पास solve the following LPP by using simplex method कहा गया है minimize z equals to x1 minus 3x2 plus x3 subject to constraints 3x1 minus x2 plus 2x3 is less than or equal to 7 minus 2x1 plus 4x2 is less than or equal to 12 minus 4x1 plus 3x2 plus 8x3 is less than or equal to 10 और यह आ गई मेरी non negativity condition जहाँ पर कह रहे हैं कि x1, x2 and x3 should be greater than or equal to 0 तो यहाँ पर दीखे एक proper standard form में question है एक objective function एक inequalities का set है और non negativity condition है अब आपको क्या करना है भाई कि सोचना है जो अभी हमने रूच पढ़े थे उसके हिसाब से कि तीन चीज़े तो available है लेकिन क्या ही standard form में है यहाँ पर देखेंगे minimize लिखा हुआ है तो अभी हमने देखा कि अगर question जो है वो minimization का है तो पहले आपको इसको maximize में convert करना पड़ेगा तो बन जाएगा maximize z dash equals to इसको minus 1 से multiply करते हैं minus x1 plus 3 x2 minus x3 तो यह convert हो गया आपका maximize में और अब यह जो आपके constraints है इनको आपको slack variables को introduce करके करना पड़ेगा equations में convert और यह सारे देखें less than type वाले है तो slack variables को add करेंगे तो कुछ इससरा नजर आएका देखें 3 x1 plus x2 plus 2 x3 और यहाँ पर आजाएगा आपका s1 equals to 7 यह convert हो गया equation में फिरागे चलते लेखें minus का 2 x1 plus 4 x2 और यहाँ पर भी plus करेंगे अपना slack variable second और यह convert हो गया equation में finally 4 x1 plus 3 x2 plus 8 x3 और third slack variable आगया और यह भी convert हो गया equation में अब देखें आपको क्या करना है बई कि यह आपने convert तो कर लिए लेकिन यह जो आपका objective function है यहाँ पर zero cost के साथ इन slack variables को भी लेकर आना पड़ेगा तो 0s1 plus 0s2 plus 0s3 अब यह आपने अपना solution करने के लिए बिल्कुल तयार कर लिया है इस question को change कर लिया है modify कर लिया है और अब आप बना सकते हैं अपनी initial simplex table initial simplex table जो है वो कुछ इस type की नजर आती है देखें किस सरा से fill करना है आईए समझते हैं देखें सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे है basic variable तो basic variable मेरे पास है objective में से देखेंगे x1 है x2 है x3 है s1 है s2 है और s3 है इनको लेखेंगे देखें x1 x2 x3 s1 s2 and s3 यह आगए मेरे basic variables अब क्या है देखेंगा coefficient of basic variable यह जो आपका cg है यहाँ पर आपको लेकर आना है जो coefficient आये का इस basic variable का तो इसका मतलब इसके साथ है minus यानि कि minus का 1 यहाँ पर देखेंगे plus का 3 है तो 3 आगया यहाँ पर आप चलेंगे तो देखें दोबारा minus का 1 है इनके साथ है zeros आप इधर क्या करना है जितने भी आपने slack variables इंट्रोड्यूस करें है उनको यहाँ पर लिखेंगे इनके coefficient यहाँ पर आ गए 0000 इतनी बास समझना रही है अब अंदर आपको एक matrix form करनी है इन equation से जो यहाँ पर आपने बनाई है तो 3 1 और 2 इस टाइप से है न और देखेंगे ज़रा X1 के साथ देखेंगे 3 है X2 के साथ कुछ नहीं है तो 1 है X3 के साथ है 2 S1 यहाँ पर available है तो 1 आ जाएगा यहाँ पर S2 और S3 नहीं है तो 0000 आ जाएगा दोनों की जगा पर और 7 आ दिया मेरा solution में जो right hand वाली चीज़ है वो solution में आएगी फिर आप चलते हैं लिए minus 2 फिर द देखें यहाँ पर X3 नहीं है तो X3 नहीं है तो 00 зал यहाँ पर s2 मेरे पास तो इसमें तो बन जाएगा यही दिरो हो जाएगे और यहाँ पर आगया स्वर 사़ तो id फिर हैं मेरे पास देखिए 3 यहाँ पर है 8 यहाँ पर S3 है तो S1, S2 जो है वो हो जाएंगे 0 और solution में आ गया 10 इतनी बात क्यो है? वो समझ में आ गई हमने portion को इस सरा से initial simplex table में निकलिया अब क्या करें बई? अब यहाँ पर देखेंगे ZJ ZJ क्या है? आप multiply करना ने कि किस सरा से? this into this plus this into this plus this into this जो भी value आईगी एड करके वो यहाँ पर लिख देंगे तो 0 into 3, 0 0 into 2, 0 0 into minus 4, 0 और इन सब का समझ मा करूँगा तो कितना आ जाएगा? 0 क्योंकि यहाँ पर 0 से multiply कर रहा हूँ तो हर बार मुझे 0 ही मिलने वाला है 0 into 1, 0 0 into 4, 0 0 into 3, 0 सब को सम कर लिए कितना आ गया? 0 इस तना से सभी को सम कर लेंगे multiply करने के बाद अब देखेंगे आप value चाह रहे हैं हैं आप TJ minus ZJ तो CJ minus ZJ में क्या करना है है वई? यह CJs है और यह है ZJ तो this minus this आगया minus का 1 3 minus 0 आगया 3 फिर देखिए 1 minus का फिर 0, 0 और 0 इस सरा से आपको सभी values को multiply करते हुए लेकर आना है अब क्या करना है वई? अब आपको देखना है कि यह जो मेरा CJ minus ZJ है इस में जो सबसे बड़ी value है उसको उठाना है तो भई बड़ी value कौन सी है बड़ी value है मेरे पास 3 अगर किसी बजा से दो बड़ी value मिल जाए आपको तो you are free to choose किसी भी एक को आप choose कर सकते है मेरे पास यहाँ पर फिलाल एक ही value है जो इन सब में बड़ी आ रही है जो larger value है जो greatest value है उसको आपने उठाना है और इसके सामने जो आपका column आ रहा है उसको encircle कर लेना है और यह कहलाएगा key column क्या कहलाएगा बटा key column अब क्या करना है यह जो आपके पास इदर figure है solution वाली अब आपको इस solution को divide करना है key column वाली values से solution को divide करेंगे key column से और divide करने से पहले देखिए यहाँ पर इसको तरह ठीक कर लेते हैं यहाँ पर देखिएंगे आप 3x1 है और minus का x2 है ठीक है ना तो इसी के according अगर मैं यहाँ पर देखी तो यह कहलाएगा मेरा minus का x1 ठीक है तो अब हमें इसको divide दरना है तो यह मिलेगा देखिए minus का 7 divide होने के बाद यह divide होकर आजाएगा 3 यह divide होकर आजाएगा 3.33 अब यह जो value मेरे पास आई है जो minimum ratio वाली value आई है उन में से लेनी है lowest value यहाँ पर देखी थी आपने greatest value अब लेनी है lowest value तो इन में से lowest value जो consider करनी है लेकिन वो positive होनी चाहिए इस बात का ध्यान रखना है तो आप इसको तो बिल्कुल भी consider नहीं करेंगे वैसे तो भाई lowest value यही है लेकिन positive होनी चाहिए तो क्या करना है इसको consider किया जाएगा ठीक है ना और जब इसको consider किया जाएगा इसको आपको учile करना है पूरी रो को और यह कहलाएगा यहां पर जो देखिए intersection हो रहा है यह वाला ये कहलाता है E element E element ये आपने initial simplex table बनाई है इसमें हमें ये कुछ values मिली है इनकी help से आगे profit करेंगे और portion को जब तक solve करेंगे जब तक cj-zj की सारी values निगेटिव न हो जाएं ठीक है ना तो आईए solve करते हैं इसको यहें पर लिखा रहने देते हैं इनको साफ करते हैं और आगे शुरू करते हैं Welcome to Shapeser Classes Commerce Students की अपनी coaching B.com Students की favorite coaching यहाँ पर बेटा हम provide करते हैं आपको complete B.com solution semester first से लेकर semester 8 तक जो भी numerical subjects हैं वो सभी आपको यहाँ पर अच्छी तरह समझाए जाते हैं पढ़ाय जाते हैं और theoretical subjects में भी जो guidance है वो यहाँ पर आप ले सकते हैं तो यहाँ पर आपको guidance मिलेगी बेटा मेरी और साथ में जो हमारे respected AMU faculties हैं उनकी guidance भी यहाँ पर मिलती रहती है ताकि आप अच्छे से अच्छा score कर पाएं और यहीं से पढ़ने के बाद माशालला आपके काफी seniors हैं जो अलग-अलग numerical subjects में highest marks score करके लाएं अपनी अपनी classes में और एक तो आपकी senior है माशालला उन्होंने gold medal भी हासिल किया है श्वेफसर classes और अपनी मेहनत के साथ तो महविश को बहुत-बहुत मुबारक हो उन्होंने gold medal लिया था AMU से और आपके पास भी अभी मौका है कि आप श्वेफसर classes से join कर सकते हैं और आपके पास भी अभी मौका है कि आप श्वेफसर classes के साथ अपना जो future है उसको bright बना सकते हैं जितना अच्छाए score करेंगे पूरे चार साल की जर्णी में उतने ही जादा बढ़िया chances रहेंगे आगे job opportunities के लिए और further studies के लिए तो जल्दी से आजएंगी बटा जॉइन कर लिए श्वेफसर classes को most welcome I hope आपको ये सब समझ में आ गया होगा अब देखिए बहुत ही दिहान से यहां पर देखिए और समझिए कि हम क्या करने वाले हैं देखिए अब ये जो हमारी key row आई है और जो key column आया है यहां से जरा अच्छी तरह समझिए जो key row है इसके सामने जो basic variable है जो slack variable लगाया है वो अब यहां से हट जाएगा और इसकी जगा पर entry लेगा आपका जो key column के सामने है यानि कि X2 अब जब आप इसको लिखेंगे तो यह कुछ इस तरह से नजर आएगा S1 अपनी जगा रहा S3 अपनी जगा रहा लेकिन जो key row है और key column है तो उसकी वजह से X2 ने यहाँ पर entry ले लिए है और अब जो आप नई table develop करेंगे उसमें values किस तरह आएंगी यह अच्छी तरह समझिए ज़रा लेकिए values किस तरह लिखेंगे अब जैसे यह है आपका coefficient of basic variable तो S1 तो 0 है S3 भी 0 है लेकिन X2 के साथ है 3 तो यहाँ पर आगया 3 यह वाला ठीक है ना फिर आगया चलते हैं यहाँ पर देखिए वह यह वाली values जो है वो same रहती है इसका मतलब X1 X2 X3 S1 S2 S3 यह अपने यहाँ पर as it is रहे minus 1 3 minus 1 0 0 0 यह as it is यहाँ पर आगया अब बाकी चीज़ों को आपको fill up करना है किस तरह से समझी देखिए अब यह जो सबसे पहले आपकी कॉलम है जो आपका P row थी इसको बनाना है तो P row कैसा बनेगी देखिए formula है old value divided by key element लिख रहे हैं देखिए formula किस चीज़ का formula new value of P row जो key row थी पुरानी वाली उसकी new value कैसा लाएंगे तो formula बता रहे है old value upon key element old value upon key element तो आप यहाँ पर आप देखेंगे कि जो value आपके पास है minus 2 minus 2 upon 4 कर देंगे तो value आजाएगी minus का 1 by 2 minus का 1 by 2 फिर आप देखेंगे 4 तो 4 upon 4 हो गया 1 old value 4 है key element भी 4 है तो बना गया फिर आप देखेंगे 0 by 4 which is equal to 0 0 by 4 again 0 1 by 4 और 0 by 4 कितना हो गया दुबारा 0 और वहाँ पर देखेंगे 12 तो 12 by 4 यहाँ पर आगया 3 तो यह आपने बना लिया विटा अपनी जो key रो थी उसकी new values हमारे पास आ देखेंगे अब यह जो बाकी values है इनको कैसे लिखें इसके लिए formula देखें new values के formula को देख रहे है new values चाहिए आपको new values का formula है old value minus यानि कि जैसे 3 है तो 3 लिखेंगे minus तो क्या करना है corresponding key row value into corresponding key column value upon key element क्या मतलब है देखिए सबका यहाँ पर values calculate करके रिखा रहा हूँ जैसे 3 है तो हम यहाँ पर देखना चाहिए कि सब 3 की जगा पर क्या आना चाहिए तो old value आपने लिखी 3 minus corresponding की रो वैल्यू इसके corresponding की रो यह चल रही है value है minus 2 तो minus का 2 into multiplied by corresponding key column value तो भाई इसके सामने key column की value क्या है minus 1 यह आगिया minus 1 upon क्या बता रहे हैं वही कि यह element कितना है 4 जब आप इसको solve करेंगे तो इससे यह cancel हो गया नीचे आगया 2 ठीक ना minus से minus cancel हो गया आपका क्योंके multiply करेंगे तो प्लस बन गया तो अब आपको यह इससरा नजना आ रहा है रहे है 3 minus 1 by 2 और जब इसको solve करेंगे तो यह हो गया आपका 6 और जब minus 1 कर देंगे तो value आगई 5 by 2 तो यहाँ पर आपको लिखना है 5 by 2 यह value आगई हमारी जो नई value आई है समझपा रहे हैं किससरा आई है दुबारा करके देखते हैं देखें एक value और calculate करके लिखा रहा हूँ जैसे आपको value बनानी है इस 1 की इस minus 1 की जगा पर क्या आएगा तो minus 1 क्या है old value minus corresponding की row value अब इसके corresponding जो row है आपको यह वाली चल रही है ना 0 और इसकी value 4 है multiplied by कह रहें corresponding key column value तो इत्वाक से रहेंगे कि यही key column है तो यही value आजाएगी minus 1 upon में आगया 4 क्योंकि key element क्या है 4 इससे यह cancel हो गया minus minus plus और minus 1 plus 1 हो गया 0 minus 1 plus 1 कितना हो गया 0 तो यहाँ पर आगया 0 एक value और समझते हैं उसके बाद मैं आपका time save करूगा और सारी values को fill कर देंगे खीके ना तो जैसे इस वाली value को लेखते है यहाँ पर जो solution है यहाँ पर क्या आना चाहिए तो यहाँ पर क्या आना चाहिए देखते है 7 है तो old value लिखिए आपने 7 minus फिर क्या करावई corresponding key row value तो इसके corresponding key row यह चल रही है यहाँ तक ले लिए इसको गुरा यह चल रही है 12 आ गया into corresponding key column value key column यह वाला चल रहा है value है minus 1 upon key element क्या चल रहा है 4 इसको solve करेंगे तो कितना आजाएगा 3 और 3 into minus 1 हो गया minus का 3 minus 3 और जब यह भाहर खुलेगा तो यह बन जाएगा आपका 7 minus minus plus 7 plus 3 और solution ना जाएगा आपके पास 10 यह आ गया 10 आयोब आपको समझ में आ रहा होगा किस तरह से इन values को fill करना है तो चली जल्दी से सभी values को fill कर लेते हैं तो देखिए यह हमारी जो पूरी row बन है वो complete कर लिए हमने इसी तरह से देखिए एक value में आपको row 3 की change करके दिखा रहा हूँ फिर इसको पूरा fill कर देंगे जैसे यहां पर आप देख रहे हैं वही माइनस फॉर है तो हमने लिया देखिए कि माइनस पूर old value minus corresponding key row ए मेंजह है तो corresponding value हो गई आपका minus का two into corresponding key column की value क्या चल रहा है देखिए की इन प्लस बन जा गा यह आगया 3 by 2 माइनस का 3 by 2 बहार जाएगा प्लस बन जाएगा तो माइनस 4 प्लस 3 by 2 कुछ ऐसा नदर आएगा आप जब इसको आप solve करेंगे तो 2 4s हो गया 8 और माइनस का 8 है माइनस 8 प्लस 3 हो गया माइनस का 5 तो माइनस का 5 by 2 जो है वो हमारी वैल्यू आजाएगी माइनस का 5 by 2 ठीक है ना? बस इसी तरह से सारी वैल्यूस को जल्द यल्दी फिल कर लेते हैं तो ये बेटा हमारी लिए सारी वैल्यूस फिल कर ले गई है एक बार आप सुकून जो सारी वैल्यूस calculate करिए, match करिए, और फिर comment section में बताईए, कि क्या आपने सही calculate कर पाए, या नहीं कर पाए, अब देखे, z, j पे आ रहे हैं, z, j भी हमने आपको समझाया था, क्या करना था भई, this into this, plus, this into this, plus, this into this, और जो value है, वो z, j कहलाती है, यहाँ पर देखेंगे, देखे, 0 into 5 by 2, 0 हो गया, 0 into minus का 5 by 2, 0 हो गया, कितना आसान है, बस यह बचा, इसका मतलब 3 into minus का 1 by 2, यह हो गया, minus का 3 by 2, तो, यह value हो अगए हमारे पास, minus का 3 by 2, तो, यहाँ पर आगया, देखेंगे, आपका minus का 3 by 2, फिर चलते हैं देखे, आगे, 0 into 0, 0 हो गया, 0 into 0, यह भी 0 हो गया, 3 into 1, आ लेकिन आसान बाकी चीज़ क्योंकि इनकी ऐसे अपने आप खतम हो जा रहे हैं, 0 x 2, 0 x 3 बार ये भी 0, और 0 x 8, 0, सब को प्लस कर लेंगे 0 आ गया, 0 x 1, 0, 3 x 0, खतम हो गया, 0 x 0, खतम हो गया, 0 x 0, खतम हो गया, 0 आ गया, यहां पर आ जाईए, सिर्फ देखें, ये भी खतम ह हो जाएगा, ये भी खतम हो जाएगा, बस वैल्यू बचेगी, 3 x 1 x 4, तो 3 x 1 x 4 कर दीजे, 3 x 4 आ गया आपका, फिर आगा चलिए, 0, 0 and 0, तो ये वैल्यू आपकी अपना आप कैंसल आउट हो जाएंगे, अब करना है, cj-z, तो भाई, cj-z, ये cj's है, ये आपका zj है, मा माइनस 1, माइनस, cj-z, ये कर रहा है, ये माइनस तो फॉर्मूले का है, अब एक और ले कहाएंगे, माइनस का 3 by 2, तो माइनस माइनस हो जाएगा, प्लस, तो माइनस 1 प्लस 3 by 2, जब इसको सॉल्फ करेंगे, तो ये बन जाएगा, आपका माइनस का 2, और यहाँ पर हो जा करूंगा तो कितना आ जाएगा माइनस वन जीरो माइनस का 3 by 4 क्योंके आप लगेंगे माइन 0 माइनस 3 by 4 है ना माइनस का 3 by 4 आ गया और यहां आ गया 0 तो कुछ इस टाइप से आपको वैल्यूस नजर आने वाली है यह आ गई है आपकी cj-zj की वैल्यू अब जैसा कि अभी बात हुई थी कि भाई cj-zj की वैल्यू जब तक निगेटिव नहीं आ जाएगी जब तक आपको optimum solution नहीं मिलेगा तो इसी लिए अभी देखिए यह वाली वैल्यूस तो निगेटिव हो चुकी है यह अभी भी बच रही है तो क्या बता यह बन गया आपका key column अब key column के बाद क्या करना है यह जो solution वाली values है इनको आपको divide कर देना है key column से और minimum ratio वाली values मिल जाएंगे आपको तो करते हैं चलिए 5 by 2 यह है और 10 divided by 5 by 2 का मतलब हो गया इस तरह से रेकेंगे आप दिहान रखी का लेकिन जब solve करेंगे तो 10 into 2 by 5 बन जाए गया यह और यह हो गया 2 और 2 to the 4 फिर आगा चलिए रेके क्या है यह आपका 3 divided by minus का 1 by 2 और जब solve करेंगे तो 3 into minus का 2 यानिके minus का 6 फिर आगा चलते हैं आप देखे 1 into minus का 2 by 5 solve करेंगे आगया minus का 2 by 5 अभी बात हुई कि जो negative values है वो हमारे काम की नहीं है तो negative values को तो देखने नहीं है आपको अब जो value बची वो यह बची आपकी ठीक है ना तो इसको आप in circle कर लेंगे और यह आ जाएगे आप की रो यह बन गई की रो और यह आगया मेरा की एलिमेंट की एलिमेंट इनकी हेल्प से बनाते हैं iteration second तो यह आगई आपकी iteration first अब दुराइस को समझते हैं लेकिए यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास जो रो आई है की रो वहाँ पर लिखा हुआ है S1 और जो की कॉलम आया है यहाँ पर लिखा हुआ है X1 तो अब यह S1 चला जाएगा इसकी जगा पर आ जाएगा S1 और यह पहले ही आ चुका था तो X2 अपनी जगा रहेगा और यहाँ पर रहा आपका S3 इसमें कोई चेंज नहीं है S3 अपनी जगा पर रहा value देखिए वई तो X1 के साथ है minus 1 X2 के साथ है 3 3 के साथ है 0 तो इस तरह से values आ गए अब यह जो inner values है table की इनको किस तरह फिल करना है यह हमने पहले भी देखा था सेम काम करना है old value upon key element क्योंकि हम बात कर रहे हैं 3 row की नई values की old value 5 by 2 divided by key element 5 by 2 तो value आ जाएगी 1 ठीक है ना 5 by 2 को जब 5 by 2 से डिवाइड करेंगे तो 1 ही आ जाएगा अब देखिए 0 by 5 by 2 0 आ गया 2 divided by 5 by 2 तो यानिके इसको उल्टा करक्लिक लिए यह आ गया 4 by 5 आ गया फिर आप देखिंगे 1 upon 5 by 2 2 upon 5 बन जाएगा फिर आप देखिए 1 by 4 है यहाँ पर तो 1 by 4 into 2 by 5 यह आ जाएगा आपका 1 by 10 और यहाँ पर देखिए 0 है तो यह आ जाएगा आपका 0 solution की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर मेरे पास 10 into 2 by 5 यह आ गया आपका 4 यह तो हमने फिल कर ली अपनी जो key row थी अब जो remaining values हैं उनके लिए वही बड़ावा यहाँ फॉर्मुला था एक बार दोबारा यहाँ पर देखिएंगे क्या किया था हमने old value यहाँ गई साब old value minus corresponding key row value तो इसके corresponding key row आ रही है value है 5 by 2 into corresponding key column value यही key column है तो यह value हाजाएगी 1 by 2 upon key element तो upon का मतलब हो गया divide करना है और divide करना है तो मैं into कर दे रहा हूँ और क्या कर दूँगा 2 by 5 आयोप इतनी बाद आपको समझ में आ रही होगी तो इसको जरा solve करते हैं इससे यह cancel out हो गया इससे यह cancel हो गया तो यह हो गया minus का 1 by 2 और minus minus plus का 1 by 2 तो value आ जानी चाहिए मेरी 0 तो यहाँ पर value आ जाएगी 0 ठीक ना फिर देखिए सी तरह एक और करके दिखाते हैं बाकि यह values जल्दी से fill कर देंगे जैसे आपने लिए old value 1 corresponding value 0 corresponding value minus 1 by 2 divided by की element यानिके 2 by 5 तो जब आप इसको solve करेंगे तो यह पूरा 0 से multiply होगे खतम हो गया तो value बचिए आपके पास 1 तो चलिए जल्दी से सभी values को fill कर देते हैं इसी तरह से तो यह values लेके आगे 2 by 5, 1 by 5, 3 by 10, 0 and 5 एक बार row number 3 की कुछ values और बना कर देखते हैं जैसे suppose कीजिए वह यह वाली value है इसकी नई value चाहिए यहाँ पर तो 1 minus corresponding जो row बनेगी उसकी value आजाएगी 10 into corresponding column बन रहा है value आएगी minus का 5 by 2 और divide करना है कि यह element से तो लिख दूँगा 2 by 5 इससे cancel हो गया, इससे cancel हो गया, minus का हो गया 10 और बाहर आगे हो जाएगा plus 10 तो यह हो जाएगा 1 plus 10 इसका मतलब 11 आगया, तो यह value मिल जाएगी 11, इसी तरह से सारी values को fill कर लेते हैं, तो यह values देखी यहाँ पर आगई, 0, 0, 10, 1, minus का 1 by 2 और 1 और यह हमने calculate कर ही ली थी, 11 value आगई थी, अब चाहिए भई ZJ, ZJ हमने देखा है, this into this, plus this into this, plus this into this, multiply करने पर यह तो 0 होके खतम हो जाएगे, बस यह value बच रही है, minus का 1, आगे देखते हैं, 0 हो गया, 0 हो गया, सिर्फ 3 बंजा, 3 बचा, इसको देखिए भई, यह तो value खतम हो गई, value बचेगी आपके पाद, minus 1 into 4 by 5, यानिके minus का 4 by 5, plus 3 into 2 by 5, यानिके 6 by 5, इसको solve करना है, य यह आजाएगा 2 by 5, यहाँ पर आगया, 2 by 5, इसी तरह से सारी values को fill कर लेते हैं, तो देखिए values आगए, minus 1, 3, 2 by 5, 1 by 5, 8 by 10, और 0, आप चाहें तो इसको और reduce कर दीजे, यह आजाएगा 4 by 5, 4 by 5, यह आगए मेरी values, अब हमें चाहिए बई, cj minus zj, तो cj देखिएंगे ज़रा minus का 1, और minus करना है zj, यानिके 1 minus वाला, यह आगए bracket में, तो minus 1 plus 1, 0, यह आगए बई 0, फिर चलिए, 3 minus 3, again 0, फिर आईए, minus 1 minus 2 by 5, जब इसको solve करेंगे, 5 आगए नीचे, तो minus 5 minus 2, यानिके minus का 7 by 5, यह value आगए, आगए चलते हैं लेखिए, 0, 0 minus this, यानिके minus का 1 by 5, 0, यानिके minus का 4 by 5, और यह आगए 0, हमें यही करना होता है कि जब तक सारी cj minus zj values negative न हो जाएं, आप रुकते नहीं हैं, तो यहाँ पर क्योंके आप देख पा रहे हैं, cj minus zj values जो है, 0 हो गई है, या negative हो गई है, तो अब हम यहाँ पर रुक सकते हैं, तो यहाँ पर क्या है, एक positive value थी, इसलिए हमने दुबार solve किया, तो अब क्या हुआ देखिए, value आ गई है आपकी negative, अब आपको solution मिल जाएगा, आप कहेंगे, since all the cj minus zj values are negative, तो optimum जो solution है, वो achieve हो गया है, और x1, x2, x3, जो variables से जिनकी value आपको calculate करनी थी, वो हमें आप मिल गई है, देखेंगे आप यहाँ पर, x1 जो है, उसकी value आपको नदर आ रही है, 4, तो x1 की जगा पर आ गया, देखे 4, x2 हो जाएगा 5, आप देखेंगे, x3 तो हमें मिल ही नहीं पाया, क्योंकि उससे पहले ही optimum solution हो गया, तो x3 की value हो जाएगी 0, तो यह आ गया आपका solution, x1 मिल गया, x2 मिल गया, x3 मिल गया, अब अगर question आप या ही आया था, कि minimize, z equals to x1 minus 3x2 plus x3, और हमने इसको convert किया था, maximize में, और हमने इस रस लिदिया था, इन सभी की values को minus का x1 plus 3x2 minus x3, अब देखें, यह जो हमारे x1, x2 जो values मिल ही है, उनको यहाँ पर apply कर दीजे, और आपको solution मिल जाएगा, optimum value जो है, वो हमें मिल जाएगी, तो हम यह कहेंगे, minus x1, इसका मतलब minus का 4, plus 3x2, यानिके 3 into 5, कितना हो गया भई, 15, और फिर आप देखेंगे, minus का x3, और यह 0 है, तो यहाँ पर आगया minus 0, value मिल गई आपको 11, यह value लेकिन हमें मिली है, देखें, maximize की, हमें तो minimize करना था न, तो हमने क्या किया चा याज करि कर दिया था, तो अब आप इसको minus 1 से multiply कर दीजिए, इसका मतलब minimum value of z बराबर होगी, जो यह maximum value थे न, उसको दुबारा minus से multiply कर दी, minus का 11 आपको मिल गया, तो यह होगे आपका final answer, चाहें तो इसी में apply कर दीजिए, यहाँ से आपको value मिल जाएगी, तो आपकी मर्दी है, त यह हमने solve कर लिया है, minimization का एक problem by using simplex method, maximization का already question solve किया जा जुका है, उसकी link भी description box में दे दी जाएगी, अब आपको करना क्या है पिटा, इसको देखिए, समझिए, बहुत जादा महनत से, बड़ी अच्छी तरह समझा के कोशिश की गई है, कि जो कुछ important बात है, वो इस question मे आपको समझा दी जाएं, और कोशिश की गई है, आपका time भी जादा खराब नहों, लेकिन फिर भी important चीज़े सारी यहाँ पर cover कर जी गई है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अब आपको करना क्या है बटा, इसको देखिए, समझिए, अपने friends को रोज share कर दे, channel को subscribe करना बिल्कुल भी नभूले, हम मिलेंगे आपसे next lecture में, thanks for watching, welcome to shapeser classes, commerce students की अपनी coaching, BCom students की favorite coaching, यहाँ पर बेटा हम provide करते हैं आपको complete BCom solution, semester first से लेकर semester 8 तक, जो भी numerical subjects हैं, वो सभी आपको यहाँ पर अच्छी तरह समझाए जाते हैं, पढ़ाय जाते हैं, और theoretical subjects में भी जो guidance है, वो यहाँ पर आप ले सकते हैं, तो यहाँ पर आपको guidance मिलेगी बिटा मेरी, और साथ में, जो हमारे respected AMU faculties हैं, उनकी guidance भी यहाँ पर मिलती रहती हैं, ताकि आप अच्छे से अच्छा score कर पाएं, और यहीं से पढ़ने के बाद, माशालला, आपके काफी seniors हैं, जो अलग- marks score करके लाएं हैं, अपनी अपनी classes में, और एक तो आपकी senior है, माशालला, उन्होंने gold medal भी हासिल किया है, श्वेपसर classes और अपनी मेहनत के साथ, तो महविश को बहुत-बहुत मुबारक हो, उन्होंने gold medal लिया था, AMU से, और आपके पास भी अभी मौका है, कि आप श्वे चांसेस रहेंगे, आगे job opportunities के लिए, और further studies के लिए, तो जल्दी से आ जाएंगे बटा, join कर लिए, श्वेपसर classes को most welcome.